हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing very good and fine. So welcome back to our channel. This side Priyanka Khanna, your biology educator. Student, जैसा कि हमने आपके साथ प्रॉमिस किया था और लगातार हम आपके लिए olympiads के वीडियोस लेके आ रहे हैं, जहां जिसके मीडियम से आपको पता चल रहा है कि आपके पास कितने और ऑप्शंस हैं जिसमें आप Olympiad दे सकते हैं। ये सब्जेक्ट वाइज है, आपका जिसमें इंटरेस्ट है आप उस Olympiad को दीजिए। हमने Silver Zone के इंट्रोडक्शन में भी आपको पूरी डिटेल बताई थी कि कौन-कौन से olympiads होते हैं Silver Zone के अंडर में। सो, आज हम उसका सबसे पहला that is STEM innovation Olympiad लेके आए हैं। स्टूडेंट, ये Olympiad बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग आप कह सकते हो एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो, वीडियो को स्टार्ट करने के पहले again I request you to all कि चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो तुरंत ही आप उसको सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको लगातार नोटिफिकेशंस मिलेंगे और न्यू olympiads के लिए, ठीक है स्टूडेंट। सो स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। सबसे पहले ये Silver Zone STEM innovation Olympiad क्या होता है, ठीक है। जैसा कि बच्चों आप नाम देख रहे हो उसका, STEM मीन्स STEM का मतलब है science, technology, engineering and mathematics, ठीक है। मतलब ये उसके लिए Olympiad कंडक्ट किए जाते हैं। तो स्टूडेंट, ये जो Olympiad है वो हमारे क्लास थर्ड से लेके क्लास टेंथ तक के स्टूडेंट दे सकते हैं। So this is open for class third to class tenth student. जो पेपर का मीडियम होता है वो है आपका इंग्लिश, मीन्स पेपर आपका केवल इंग्लिश में ही होगा, ठीक है। सो, अगर हम बात करें कि इसकी डेट कब होती है तो टू डेट्स निकाली जाती हैं, मीन्स आप इसको ऑनलाइन भी दे सकते हैं, ऑफलाइन भी दे सकते हैं, ठीक है। सो, इनकी टू डेट्स स्कूल के जरिए इनकी टू डेट्स एनुअली निकाली जाती है। हर एक डेट में, मानी सी बात है दो डेट है, तो हर एक डेट में अलग Olympiad पेपर का सेट आता है, मीन्स आपका जो पेपर होगा वो अलग-अलग सेट में होगा, ठीक है, अलग सेट आएगा। और उसके बाद जो विनर्स होंगे तो हर एक विनर को that each winner will be entitled to one award for an exam, कि हर एक विनर को एक ही अवार्ड मिलेगा, ठीक है। जैसे कि हमने आप कुछ रिलेट कर सकते हो एसओएफ से, ठीक। तो बच्चों ये जो आपका Olympiad है वो किसमें स्पेशलाइज्ड है? Science, technology, engineering and mathematics, ठीक है। तो इतनी चीजें आपसे उसमें पूछी जाती हैं, क्लियर। अब बात करते हैं कि इसका एम क्या है। सी, टू ट्रेन द यूथ, सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है कि ये हमारे थर्ड से लेके क्लास हमारे टेंथ तक के स्टूडेंट क्योंकि दे सकते हैं, ठीक है। इलेवेंथ क्लास से बच्चे क्या करते हैं, कंपटीशन के तैयारी स्टार्ट करते हैं, या इलेवेंथ से उनका कह सकते हैं उनको ये पता चलने लगता है कि अब हमें किस फील्ड में जाना है, ठीक है। सो बेसिकली इसका एम ये है कि हमारे यूथ को ट्रेन करना।
क्योंकि वो केवल एक अपने स्कूल लेवल पे अपने क्लासमेट से जो एक कॉम्पिटिट कर रहे होते हैं, उन्हें बहुत ही छोटी एज से ये पता चल जाना चाहिए कि हमें कैसे कंपटीशन में पार्ट लेना होता है। जो काम हम ट्वेल्थ के बाद करते हैं वो हमारे छोटे क्लास से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। So to train the youth, because they not only compete with their classmate at the school level but also with the student of their age internationally, बल्कि वो अपने ही एज ग्रुप के लोगों के साथ के साथ में वो इंटरनेशनल लेवल पे कॉम्पिटिट करते हैं, ठीक है। नाउ STEM का जो कंसेप्ट है वो प्राइमरली हेल्प करता है चिल्ड्रन को develop new ways of thinking by promoting curiosity and analysis. आप जब छोटी क्लास से किसी कंपटीशन लेवल पे बैठते हो ना, तो आपके अंदर एक क्यूरियोसिटी आती है, आपको एक एनालाइज करने की पावर डेवलप होती है, ठीक है। आपने देखा होगा कि जब आप छोटे थे तो एक कोई भी चीज़ों को जब आप पढ़ते थे तो उसे हम ज़्यादातर याद करने की कोशिश करते थे, लेकिन जब हम इस तरीके के कंपटीशन पेपर को देते हैं तो हमारे अंदर एक एनालाइजिंग पावर आती है कि कोई क्वेश्चन हमें सॉल्व करना है तो उसको हम कैसे एक समझ के, ठीक है, उसे और जानने की कोशिश करना इंपॉर्टेंट होता है, जिसके वजह से वो क्वेश्चन हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। सो, इन चीज़ों को डेवलप करने के लिए ये Olympiad पेपर कंडक्ट किए जाते हैं, ठीक है। And the third aim is taking the global challenges at a young age. आप एक ग्लोबल चैलेंज को एक बहुत ही छोटी एज से लेना स्टार्ट करते हो, दैट इंश्योर कि child stand victorious in every sphere of the academic and the career path, ठीक है, जो कि बच्चों को ये इंश्योर करता है कि आप, आप एक सिर्फ अपनी पढ़ाई ही नहीं, लाइक स्कूल की ही पढ़ाई नहीं, बल्कि आप अपने कैरियर पाथ में, एकेडमिक्स में, हर जगह पे आप क्या कर सकते हो, एक जीत हासिल कर सकते हो और बहुत ही अच्छा एक नाम बना सकते हो, ठीक है। सो, इस तरीके के Olympiad पेपर को देना मेरे हिसाब से हर एक स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो चीज़ें आप आगे जाके देते हो उस समय पे क्या होता है, स्टूडेंट बहुत नर्वस होते हैं कि हम कैसे कंपटीशन के नाम से ही डरते हैं। सो, वो जो एक आपके अंदर फोबिया होता है वो एक बहुत ही छोटी एज से ही खत्म होने लगता है, ठीक है। फिर अगर हम बात करते हैं इस एग्जाम के डेट की, तो स्टूडेंट जैसा हमने बताया कि ऑफलाइन मोड में भी होता है और ये ऑनलाइन मोड पे भी होते हैं। सो ऑफलाइन मोड की डेट्स एग्जामिनेशन आप देख लीजिए, लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन 31 अगस्त 2022 आपका ये आने वाला, और फर्स्ट डेट ऑफ एग्जामिनेशन है 24/11/2022 एंड सेकेंड डेट Olympiad की क्या है 19/12 दैट इज दिसंबर, ठीक है। लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन आपकी अगस्त में है 31 अगस्त, इसलिए आप उसको ध्यान से पेपर को, पेपर के फॉर्म को भरना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं ऑनलाइन मोड के लिए, तो ऑनलाइन मोड में आपका जो फर्स्ट डेट एग्जाम की आपके सामने स्क्रीन में है 20/11/2022 एंड सेकेंड डेट है आपकी 25/12/2022। लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन आगे।
is of 31 अगस्त 2022 में पेपर की लास्ट डेट, लाइक आपके रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है, not paper, even last date of registration, ठीक है। तो अगर हम स्ट्रक्चर ऑफ Olympiad की बात करें तो स्टूडेंट ये आपका कंडक्ट होता है टू स्टेजेस में, ठीक है। नेशनल स्टेज फर्स्ट स्टेज होती है। नेशनल स्टेज जो फर्स्ट स्टेज है वहां पे स्टूडेंट कॉम्पिटिट करता है अपने होम कंट्री से, ठीक है, वहां पे कॉम्पिटिट करते हो आप। So they will qualify for the stage 2। वो स्टेज 2 के लिए तभी क्वालिफाई होगा only after scoring a cut cut off marks of 75%। जब आपका 75% कट ऑफ मार्क्स आएगा तब आप स्टेज 2 के लिए क्या करोगे, क्वालिफाई कर पाओगे, ठीक है। So the first is a national stage बताई गई है। The next is second stage which is known as the international stage. तो इंटरनेशनल स्टेज में क्या करते हो कि आप अपनी होम कंट्री के साथ अदर कंट्री के साथ भी कॉम्पिटिट कर रहे होते हो, ठीक है, जहां पे टॉप 100 विनर्स, टॉप 100 winners scoring more than 75% in stage 1 from every class of each country वो लेता है स्टेज 2 में पार्ट, ठीक है। तो 100 विनर्स जिसका मोर देन 75% मार्क्स, मतलब उसका जो होता है परसेंटेज होता है स्टेज 1 में हर एक क्लास का, वो लेता है आपका स्टेज 2 में पार्ट लेता है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं स्टेज 1 है स्टेज 2 एग्जामिनेशन की। तो स्टूडेंट ये जो आपका एग्जाम होता है वो आपके स्कूल्स में होता है, आपके स्कूल आवर्स में होता है, आपके स्कूल्स में होता है। स्कूल ऑप्ट कर सकता है ऑफलाइन, ऑनलाइन या हाइब्रिड मोड ऑफ एग्जामिनेशन, ये स्कूल ऑप्ट कर सकता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं इसके कि क्वेश्चन पेपर कैसा है, कि निगेटिव मार्किंग है नहीं है, सो बच्चों यहाँ पे डिफरेंट क्वेश्चन पेपर होते हैं हर एक क्लास के, ये बिल्कुल जेन्युइन सी बात है। हर एक क्वेश्चन आपका कैसा आता है, objective type, like multiple choice के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। No negative marking, wrong answers के लिए कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है। फिर अगर हम बात करते हैं आपके टेस्ट पेपर की, तो स्टूडेंट क्लास 3 टू 5, मतलब आपके थर्ड से लेके फिफ्थ तक के जो क्लास के स्टूडेंट होंगे उनमें टोटल क्वेश्चंस होंगे 35 और जो टाइम पीरियड है वो है 40 मिनट का पेपर होता है, ठीक है। 35 क्वेश्चन, 35 क्वेश्चन और 40 मिनट का पेपर होता है। 6 टू 10th स्टूडेंट के लिए 40 क्वेश्चंस होते हैं और ड्यूरेशन 50 मिनट। क्वेश्चन बढ़ गया, 5 क्वेश्चन बढ़ गए और टाइमिंग भी आपका 10 मिनट और ऐड हो गया, ठीक है। सो 50 मिनट का पेपर होता है। तो बच्चों ऑफलाइन एग्जामिनेशन दे रहे हो आप, ऑनलाइन एग्जामिनेशन दे रहे हो, बहुत बच्चे हो सकता है पहली बार इस तरीके के ऑनलाइन अगर एग्जामिनेशन दे रहे होते हैं, सो सारा इंस्ट्रक्शन उनको ऑनलाइन प्रोवाइड होता है। ऑफलाइन एग्जामिनेशन में आपको सारी चीजें डिटेल ऑफ द एवरीथिंग, वो जो, जो टेस्ट आपका कंडक्टेड होगा वो आपको भेजा जाएगा विद द क्वेश्चन पेपर के साथ आपको बताया जाएगा, ठीक है। सो उसकी कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। अब बात करते हैं about the syllabus. So student Silver Zone International जो आपका एक STEM innovation Olympiad paper है, इसका सिलेबस क्या होगा? ऑब्वियसली साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स से बना होगा, ठीक है।
अब देखिए STEM एजुकेशन का जो application, that is STEM education and the application of technology, क्यों लाइक ये जो भी सिलेबस आ रहा है, ये पेपर क्यों हो रहा है? Because to empower every student, ठीक है, हर एक बच्चे के अंदर ये एक टैलेंट आ जाए, टू यूज देयर क्रिएटिविटी, वो अपनी क्रिएटिविटी को यूज करे, उस क्रिएटिविटी को यूज करके उसके अंदर एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने की स्किल डेवलप हो जाए, ठीक है। बहुत बार ऐसा होता है स्टूडेंट, जब हम पढ़ रहे होते हैं, छोटी क्लासेस में होते हैं, तो चीज़ों को याद करना हमें पड़ता है, उस चीज़ों को पढ़ने के लिए, एग्जाम देने के लिए हमें याद करना पड़ता है। लेकिन जब आप किसी चीज़ को जितना एनालाइज करते हो, उसको जितना समझ के पेपर देते हो, ठीक है, तो समझने के लिए आपको उस पेपर को सॉल्व करना पड़ता है, पहले से आपको प्रैक्टिसिंग करनी पड़ती है, वो डेवलप करती है आपकी एनालिटिकल पावर को, जिसके वजह से आपके अंदर प्रॉब्लम को सॉल्व करने की स्किल बहुत अच्छे से डेवलप होती है, ये क्रिएटिविटी आपके अंदर डेवलप होती है, ठीक है। सो यही इसका मेन उद्देश्य है। ये सिलेबस भी आपका बना है जो साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स का, ये सारा कुछ आप सॉल्व करते हो पहले पेपर देने से पहले, इनकी आप प्रैक्टिसिंग करते हो और आपके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल डेवलप हो जाती है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं साइंस, जो इसमें साइंस आती है, ठीक है, मैथ्स आती है, इन सब का इंडिविजुअल रोल क्या है। <clears throat> तो साइंस एक इंपॉर्टेंट डिसिप्लिन होता है STEM एजुकेशन का, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। क्या काम कर रहा होता है? It help us to become innovative and better at the research and the critical thinking, which is one of the prime goal of the STEM education. Student, ये क्योंकि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसिप्लिन है, लाइक एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है STEM एजुकेशन का, ये आपको इनोवेटिव बनाने में हेल्प करता है, आपकी सोच को और ज्यादा इनोवेटिव, ठीक है। It teaches us what our physical world made up of and how does it work, कि हमारा जो फिजिकल वर्ल्ड है वो किससे बना है और वो कैसे काम कर रहा है। जो भी आप देख रहे हो अपने आसपास वो किससे बन रहा है, कैसे काम कर रहा है, ये सारी चीजें आप समझते हो, ठीक है। You also need to understand the chemical composition of the material, कि कोई भी चीज है वो किससे बनी है, उसका केमिकल कंपोजिशन क्या है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर हमने ये पेन लेके बैठे हैं तो वो किससे बना है, क्या केमिकल कंपोजिशन है, लाइक एवरीथिंग आपको जानना एक केमिकल लेवल पे, ठीक है, आपको पूरे एक साइंस लेवल पे सारी चीजों की नॉलेज होती है। So science is essential to understand the living, ठीक है, material and the physical world. आपकी लिविंग चीजों को, मटेरियलिस्टिक चीजों को, फिजिकल वर्ल्ड को अंडरस्टैंड कराना ये साइंस का काम है। And develop the skills of the collaboration, research, critical inquiry, experimentation, exploration and the discovery. ये चीज के स्किल आपके अंदर क्या करता है स्टूडेंट, डेवलप करता है, ठीक है। सो साइंस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है एक STEM एजुकेशन का और इवन हम सबकी डेली लाइफ के लिए भी, ठीक।
सो नेक्स्ट हम बात करते हैं टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग, जो उसका एक पार्ट है, ये यूज होता है every sphere of human life. हमारे डेली के आप काम देख रहे हो ना, सो कहीं ना कहीं वहाँ पे टेक्नोलॉजी यूज की गई है, कहीं पे वहाँ पे इंजीनियरिंग यूज की गई है, ठीक है। जो काम हम कर रहे होते हैं, हमारे काम को, डेली के काम को आसान बनाने के लिए टेक्नोलॉजी आई है, ठीक है। सो ये पढ़ाई आप स्टार्टिंग से कर रहे होते हो, उसके बारे में आप स्टार्टिंग से जान रहे होते हो। आजकल का टाइम क्या है, इंटरनेट का टाइम है, हमें मैसेजेस दूर भेजने होते हैं, हम ईमेल को यूज करते हैं, ये सारी चीजें क्या है, टेक्नोलॉजी की वजह से, इंजीनियरिंग की वजह से। So the coding, coding is the backbone है आजकल की टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग के लिए, ठीक है स्टूडेंट। सो इसलिए ये एक इंपॉर्टेंट हिस्सा माना जाता है स्टेम का। हम्म, नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं मैथमेटिक्स की, so mathematics can be considered as the fundamental language of the universe, ठीक है, जिसकी एप्लीकेशंस हैं। तो ये बहुत ही फंडामेंटल लैंग्वेज है। हो सकता है बहुत स्टूडेंट को टफ लगती हो, लेकिन स्टूडेंट ये एक फंडामेंटल लैंग्वेज होती है। मैथ एक ऑब्जेक्टिव है जो आपको एक फाउंडेशन देती है एक्सपेरिमेंट के लिए, प्रैक्टिकल्स के लिए, जो कि एक आपका मेन ऑब्जेक्टिव है। क्लियर स्टूडेंट? सो मैथ्स भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके स्टेम के जो ओलंपियाड है उसका भी एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। क्लियर? सो अब हम बात करते हैं क्लास थ्री से जो ये एग्जाम होते हैं उनका सिलेबस क्या आता है। स्टूडेंट ये सिलेबस का आपको जो दिया गया है, आप जिस भी क्लास के स्टूडेंट इसे देख रहे हैं, ठीक है, या किसी और को रिकमेंड करना चाहते हैं पर्टिकुलर क्लासेस के लिए, तो आप सारा सिलेबस इसका अच्छे से देखिए, ठीक है। तो साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स में क्या आता है, साइंस में अंडरस्टैंडिंग मोशन, फोर्स, इम्पैक्ट जो आपके सिलेबस में है उसी से पूछा जाता है। और क्योंकि आप कंपटीशन में जब आप बैठते हो तो आपको थोड़ा एक एडवांस लेवल भी पढ़ना होता है, ठीक है। वो कैसे तैयारी करनी है, क्या-क्या पढ़ना है, इसके अंदर में क्या-क्या चीजें आती हैं, ये सारी चीजें आपको एक-एक करके हमारे वीडियोस में मिलेंगी। Clear student? So technology and engineering में आपकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ठीक है, इंट्रोडक्शन टू हार्डवेयर सॉफ्टवेयर, आप सिलेबस को प्लीज देख सकते हैं। मैथमेटिक्स में एक्सप्लोरिंग नंबर, स्प्लिटिंग नंबर, ये सारी चीजें पूछी जाती हैं। क्लियर? तो ये है हमारे क्लास थर्ड के स्टूडेंट के लिए सिलेबस। सिलेबस फॉर क्लास फोर्थ आप अच्छे से देख लीजिए, ऑल्दो आपको यहाँ पे सारा को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो साइंस में force and the application, kingdom of plant and animal and so many thing. Technology engineering में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बारे में and so many thing. Mathematics में working with number, dividing a whole, ये सारी चीजें पूछी जाती हैं, ठीक है। सो ये है आपके क्लास फोर्थ का सिलेबस, आप इसे प्लीज अच्छे से देख लीजिए और आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। सिलेबस फॉर क्लास फाइव, साइंस में work force and energy, simple machine, light and so many thing.
टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग में आपको पूछा जाता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में कंप्यूटर, फंडामेंटल, विंडो ओएस, ये सारी चीजें पूछी जाती हैं, ठीक है। मैथमेटिक्स में आप देख रहे हैं हैंडलिंग डाटा, अंडरस्टैंडिंग फ्रैक्शन, ये सारी चीजें पूछी जाती हैं, ठीक है। सिलेबस फॉर क्लास 6, साइंस में everyday science, story of movement जो आपके सिलेबस में है। टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग में आपको पूछा जाता है कोडिंग, इंट्रोडक्शन ऑफ कोडिंग, ये सारी चीजें, ठीक है, ब्लड रिलेशन, ये सारी चीजें पूछी जाती हैं। मैथमेटिक्स में number and its operation and so on, ठीक है। आप देख सकते हैं स्क्रीन में आपके सामने है Syllabus Class 6 का। सिलेबस फॉर क्लास 7, साइंस में क्या पूछा जाता है, light and its interaction with object, current and its effect and so many thing. Technology and engineering में स्टूडेंट पूछा जाता है आपको कोडिंग के बारे में पूछा जाता है, फन विद फंक्शन, ठीक है, एंड, uh, अंडरस्टैंडिंग एरे, ये सारी चीजें पूछी जाती है। मैथमेटिक्स में number system, algebra and so many thing, ठीक है। तो आप इसको क्लास 7 के स्टूडेंट जो भी सिलेबस है उसे आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अदरवाइज आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। सिलेबस फॉर क्लास 8 साइंस में some important physical quantities, natural phenomena, ठीक है, ये सारी चीजें। टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग में स्टूडेंट आपके पास AI, introduction to AI, history, ठीक है, हिस्ट्री ऑफ एआई हो गया आपका, application of AI and so many thing. Maths में आपका rational number, algebra and so many thing, ठीक है। क्लास 9th में साइंस में chemical composition of our physical world and so many thing. Technology engineering में आपका again AI, introduction to AI, mathematics में rational number, algebra, linear equation and so on, ठीक। क्लास 10 के लिए साइंस में chemical element property, life process, ठीक है, and so on. Technology engineering में आपका एआई, फाउंडेशनल कंसेप्ट, ठीक है, और आपका logical sequence and so on. Mathematics में real number, number series, polynomial, geometry and so on, ठीक। सो जिस भी स्टूडेंट जिस क्लास के हैं जो देख रहे हैं, अपने सिलेबस को आप अच्छे से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अदरवाइज आपको वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं मार्किंग स्कीम्स की। तो क्लास थर्ड से क्लास फिफ्थ तक के जो स्टूडेंट हैं जिनमें 35 क्वेश्चंस जो आते हैं उनके नंबर ऑफ क्वेश्चंस किस तरीके से वो सेग्रीगेटेड है। तो देखिए साइंस में आता है आपका नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं 10, ठीक है। साइंस में नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं 10। हर एक क्वेश्चन आपका 2.75 मार्क्स का होता है, ठीक है। टोटल मार्क्स हो गया 27.5, ठीक। टोटल आपका 100 मार्क्स का ये जो पेपर होता है वो कैसे सेग्रीगेटेड है। टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग में स्टूडेंट नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं 15, मार्क्स हर एक क्वेश्चन का होता है 3 और ये हो गया टोटल मार्क्स आपके पास 45, ठीक। मैथमेटिक्स में अगर हम बात करें तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं 10, मार्क्स होता है 2.75 ईच क्वेश्चन और टोटल मार्क्स हो गया 27.5, ठीक है। सो टोटल मार्क्स हो गया आपका कितना 100 और नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हो गए 35, ठीक है। So total number of question 35 और टोटल मार्क्स हो गया 100। कैसे सेग्रीगेटेड है ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्लास 6 टू क्लास 10 की, जहां पे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं 40। कैसे सेग्रीगेटेड है? साइंस में आते हैं 12 क्वेश्चन, मार्क्स कितने हैं उनके, हर एक क्वेश्चन के 2 मार्क्स, टोटल मार्क्स हो गए 24, ठीक है। टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग में होते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चन 16, मार्क्स होते हैं 3.25 हर एक क्वेश्चन और टोटल मार्क्स होता है 52, ठीक है। मैथमेटिक्स में होते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चन 12, मार्क्स होता है आपका 2 हर एक क्वेश्चन का, टोटल मार्क्स हो गया 24। ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन अगर आप कैलकुलेट करोगे तो हो गए 40 और टोटल मार्क्स कितने हो गए 100। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 40 और टोटल मार्क्स कितना आएगा 100 मार्क्स का पेपर। क्लियर? तो क्लास 6 टू क्लास 10 टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं 40, टोटल मार्क्स होते हैं 100। कैसे कैसे साइंस, टेक्नोलॉजी और मैथमेटिक्स डिवाइड किया गया है ये आप देख सकते हो, ठीक है। अब हम बात करते हैं रैंक की। तो रैंक आती है आपकी class rank, national rank, international rank को निकाला जाता है। जहां पे क्लास रैंक में include all the student from all the section division of the same class of the same school, same class same school के जितने स्टूडेंट हैं, ठीक है, फ्रॉम ऑल द सेक्शन, वहां से निकाली जाती है क्लास रैंक। नेशनल रैंक में आपकी होम कंट्री से ऑफ द सेम क्लास में जो स्टूडेंट है वहां से निकाली जाती है नेशनल रैंक। और इंटरनेशनल रैंक निकाली जाती है all the student from the India and the abroad of the same class, ठीक है, जहां पे आप स्टेज 2 में निकालते हो। क्लियर? नेक्स्ट आता है बच्चों प्राइजेस के बारे में। तो prizes for the stage 1 and stage 2 will be awarded together, ठीक है, एक साथ, किसके बेस पे? On the result of the stage 1 examination, stage 1 के रिजल्ट के बेसिस पे, ठीक है। So prizes for the stage 1 and stage 2 एक साथ अवार्ड किया जाता है, जो बेस किसमें होता है? Result of the stage 1 examination, ठीक है स्टूडेंट। अब बात करते हैं रैंक नंबर स्टेज 1 की, स्टेज 2 की, क्या-क्या मिलता है स्टेज 1 में, ठीक है, क्या-क्या अवार्ड्स मिलते हैं, ये सारी बातें स्टूडेंट। तो सर्टिफिकेट्स के बारे में अगर हम बात करें तो ऑल द पार्टिसिपेंट स्टेज 1 में आपको सर्टिफिकेट, मेडल और एक आपको एनालिसिस रिपोर्ट कार्ड भी मिलता है, जैसे कि मेसोएफ में हम बात करते थे, ठीक है। तो यहाँ पे जो सर्टिफिकेट है वो मिलता है all the participants will be awarded participation certificate हर एक को मिलता है, जहां पे रिफ्लेक्ट होता है उनका class, zone, olympiad rank and marks, सब कुछ उसमें मेंशन होता है, ठीक है। दूसरा आपको क्या मिलता है, मेडल्स मिलते हैं। Class topper, first, second and third rank holder, हर एक क्लास के, हर एक स्कूल के उनको क्या मिलता है, मेडल ऑफ एक्सीलेंस मिलता है, ठीक है।
जहाँ पे प्रोवाइडेड द टॉपर कितना ऑब्टेन करना चाहिए, एटलीस्ट 50% मार्क्स, ठीक। साथ ही साथ आपको क्या मिलता है बच्चों, आपको यहाँ पे मिलता है question wise performance analyse report, analysis जो रिपोर्ट होती है वो भी आपको मिलती है, ठीक है। तो हर एक स्टूडेंट को ये भी प्रोवाइड की जाती है, जहाँ पे डिटेल एनालिसिस होता है कि स्टूडेंट ने एग्जाम में कैसा अटेम्प्ट किया, ये बताया जाता है, ठीक। सो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि to share with the student and the parent के साथ ये शेयर किया जाता है और स्टूडेंट के आंसर्स को एनालाइज किया जाता है कि आपने कैसा आंसर किया है, ठीक है। सो जिसकी वजह से आप समझ सकते हो अपनी स्ट्रेंथ, मतलब जिस एरिया में आपकी अच्छी पकड़ है, जिस एरिया में आपने अच्छा काम नहीं किया, वो सारी चीजें आपको इस रिपोर्ट में पता चलती है, ठीक है। जहां पे आपको इम्प्रूवमेंट की जरूरत है, ठीक है। सो ये सारी बातें आपको इस एनालाइज रिपोर्ट कार्ड में पता चल जाती है, ठीक है। जो भी परफॉर्मेंस एनालाइज रिपोर्ट कार्ड दी जाती है उसमें आपको ये बातें पता चलती हैं, क्लियर। सो अब हम बात करते हैं स्टेज 2 में क्या-क्या मिलता है। तो स्टूडेंट स्टेज 2 में आपको सर्टिफिकेट तो मिलेगा ही, ठीक। तो all the participants will be awarded participation certification उनको दिया जाता है, जहां पे अगेन रिफ्लेक्ट होता है उनका क्लास, जोनल, Olympiad रैंक और मार्क्स को बताया जाता है। नेक्स्ट होता है first prize, second prize, third prize, ये सब कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। तो first international Olympiad rank holder जो होता है उसे मिलता है कैश प्राइस पच्चीस हजार रुपए। तो अगर first international Olympiad rank holder हो इस तो हर एक क्लास के इन ईच क्लासेस में आपको वो क्या अवार्ड किया जाता है, पच्चीस हजार रुपए, ठीक है। सेकेंड प्राइज होता है, सेकेंड रैंक होल्डर को मिलता है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज और थर्ड प्राइज क्या होता है, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज मिलते हैं, ठीक है। सो फोर्थ से टेंथ प्राइज क्या मिलता है उनको, तो fourth to tenth international Olympiad जो रैंक होल्डर्स होते हैं उनको मिलता है मेडल ऑफ एक्सीलेंस मिला, मिलता है, ठीक है। और 11 से 500 तक में क्या मिलता है रैंक होल्डर्स को, awarded the topper achievement certificate मिलता है। क्लियर स्टूडेंट? तो ये बात आपको समझ में आ गई कि स्टेज 1 में, स्टेज 2 में क्या-क्या चीजें आपको मिलती हैं। क्लियर? सो बच्चों लास्ट में ये हमारा टेलीग्राम का चैनल, CBSE special Instagram का लिंक, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे बहुत चीजें आपको प्रोवाइड की जाती हैं। सो, हमारे लगातार चैनल में आपको बने रहना है, जिसके लिए आपको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बनता है, ठीक है। So lastly thank you, thank you student so much. लगातार हमारे चैनल में आप बने रहिए, आप अवेयर होते रहेंगे कि कितने टाइप के olympiads आप दे सकते हो, ठीक है, आप रिकमेंड कर सकते हो। सो, ये वीडियो स्टूडेंट के लिए भी है और ये वीडियो उनके पेरेंट्स के लिए भी है, रिलेटिव्स के लिए है, जहाँ पे हर एक को ये बात समझ में आ जाएगी कि किस तरीके के Olympiad पेपर्स होते हैं। आगे आने वाले वीडियो में हम आपके साथ पेपर्स को भी कैसे सॉल्व करना है, ये और चीजें जितनी रिलेटेड Olympiad की वो सब डिस्कस करेंगे, ठीक है। So lastly thank you, thank you so much.